हेलो वेलकम, नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel Narayan corner में। मैं नारायण आपका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। पिछली वीडियो में मैं सीडीडी यानी कस्टमर ड्यू डिलीजेंस के प्रोसीजर के बारे में आप लोगों के से जानकारी मैंने कुछ साझा करी। आज की जो वीडियो है उसमें हम VCIP यानी कि video based customer identification process के बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे। एक्चुअली में इसके दो या तीन पार्ट बनेंगे। सबसे पहले आज जो मैं जानकारी लेके आया हूँ एक्चुअल में बेसिक में आपको बताऊंगा कि VCIP यानी कि वीडियो बेस्ड कस्टमर आइडेंटिफिकेशन के पूरे बेसिक क्या है और हम लोग किस तरीके से इस पर प्रोसीजर आगे अपनाते हैं। उसके बाद इसके लिए क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर होता है जो कि एक आरईज एक लेंडर्स के पास होना चाहिए, और अलावा इसके जो कस्टमर ड्यू डिलीजेंस है वो इसके साथ किस तरीके से इंटरेक्ट करता है। VCIP का सबसे पहले समझना जरूरी है कि इसके बेसिक प्रावधान क्या है। तो चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ और सबसे पहले जानकारी एकत्रित करते हैं कि VCIP क्या है और इसका प्रोसीजर ऑफ एक्टिंग किस तरीके से होगा। स्लाइड पे आगे बढ़ने के लिए आप सभी से एक बार फिर से निवेदन कि प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को, ताकि आने वाले समय में या पुराने कंटेंट जो लाभकारी आपके लिए जानकारी सिद्ध कर सकते हैं, जानकारी वर्धक हो सकते हैं, उससे आपको वंचित ना होना पड़े। तो चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ और जानकारी एकत्रित करते हैं आओ कुछ नया सीखो में VCIP के बारे में।
तो स्वागत है आप लोगों का स्लाइड पे। स्लाइड पे हम लोग आज जानकारी जो एकत्रित कर रहे हैं, सबसे पहले हम लोग कर रहे हैं जानकारी VCIP की, यानी video based customer identification process. अब video based customer identification process actual में एक फ्यूचर प्रोसेस है जो हर आरईज लेंडर्स अपना रहा है और या फिर वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत कर रहा है कि वो आने वाले समय में इन सारी चीज़ों को आगे प्रोसेस में लेके आ सके। अब इसमें जो आरईज है वो अंडरटेक कैरी आउट कैसे करेंगे VCIP को, यानी कि वो कैसे लागू करेंगे, किस तरीके से अंडरटेक करेंगे, उसी के बारे में सबसे पहले मैं जानकारी यहाँ से आप पे शेयर करता हूँ। तो उस जानकारी में सबसे पहले मैं जो आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि इसमें किस तरीके से VCIP यानी कि video based customer identification process को स्टैब्लिश किया जाएगा, अंडरटेक किया जाएगा। जो सीडीडी है यानी कस्टमर ड्यू डिलीजेंस है, वो जो नए कस्टमर आ रहे हैं, इंडिविजुअल्स नए कस्टमर हो सकते हैं, प्रोप्राइटर हो सकते हैं, अगर कोई प्रोप्राइटरशिप फर्म में है तो उसका प्रोप्राइटर हो सकता है या प्रोप्राइटरशिप फर्म भी हो सकती है, ऑथराइज सिग्नेटरीज हो सकते हैं, बेनिफिशियरी ओनर्स हो सकते हैं। यहाँ पे प्रोप्राइटरशिप फर्म के कस्टमर ड्यू डिलीजेंस अलग से होंगे। अगर प्रोप्राइटर के साथ साथ जो कस्टमर ड्यू डिलीजेंस है उसके साथ साथ प्रोप्राइटरशिप फर्म के भी ड्यू डिलीजेंस है वो अलग से इसमें कैरी आउट किए जाएंगे वीडियो कस्टमर आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस में, क्योंकि जो प्रोप्राइटरशिप फर्म है एक्चुअल में उसका वन फेस है जो उसका प्रोप्राइटर होता है, तो प्रोप्राइटरशिप फर्म के अलग से VCIP होती है। VCIP में आप उसके क्या करेंगे कि जैसे आप प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो उसके जो भी ई ई डॉक्यूमेंट्स हैं, जो इक्विवेलेंट ई डॉक्यूमेंट्स हैं, आप उसको प्रोसीजर करेंगे, उसको फ्रेम करेंगे। और अदरवाइज इसके अलावा आप जो VCIP में जो उसका प्रोप्राइटर है उसके जितने भी अंडरटेकिंग्स हैं, जो भी उसकी वीडियो कैप्शन, जो भी उसके ई डॉक्यूमेंट्स हैं, उसको भी हम लोग इसमें अंडरटेक करेंगे।
इसके अलावा VCIP में जो एग्जिस्टिंग अकाउंट्स हुए हैं जो कि non face to face mode पे हुए हैं, जैसे कि आप घर बैठे आधार के ओटीपी बेस, एक आधार कार्ड से आपको ओटीपी प्रोसीड हुआ और आपने उसी बेस पे अकाउंट खोल लिया या कोई लोन ले लिया या कोई भी सेवाएं लेनी, वो non face to face mode होता है ऑफ एक्टिवेशन ऑफ सर्विसेज। आपने कई बार किया भी होगा कि आप किसी भी लिंक पे क्लिक करते हैं, उसमें आधार नंबर डालते हैं अपने ही मोबाइल पे, उसमें एक ओटीपी आता है जिसमें आप अंडरटेकिंग देते हैं और आप इस तरीके से कोई भी इस तरीके की सर्विस का लाभ उठा लेते हैं। That is called non face to face mode of using Aadhaar OTP based e KYC as per the section 17 of Aadhaar. इसमें कन्वर्जन उन लोगों का भी करना होगा जो इस तरीके के मोड से सर्विसेज ले रहे हैं, यानी कि अगर किसी ने non face to face mode पे आधार ओटीपी के थ्रू सर्विसेज ली हैं तो उसको भी VCIP यानी कि video based customer identification process से कन्वर्ट किया जाएगा जो पुराने क्लाइंट होंगे। साथ ही साथ इसमें जो आपके केवाईसी हैं, जो VCIP एलिजिबल कस्टमर्स हैं, देखिए अब आपके पास कई बार ऐसा होता है कि आपके पास आधार तो है लेकिन आप उसका फिजिकल मोड है या फिर आपके पास वो एलिजिबल नहीं है, आपके डॉक्यूमेंट्स कुछ जो अपडेट होते हैं पीरियडिकली अपडेट होते हैं केवाईसी, उसमें आप एलिजिबल नहीं है। अगर आप एलिजिबल हैं तो उसकी अपडेशन भी जो आरईज हैं वो समय से समय पे लेते रहेंगे अपने डाटाबेस के थ्रू, और जो एलिजिबल कस्टमर्स होंगे उस अपडेटेड केवाईसी के थ्रू उनको ये इसमें शामिल किया जाएगा VCIP के जरिए। अब यहाँ पे जो हमारा VCIP है, video based customer identification process है, उसको अंडरटेक करने के लिए आरईज को भी कुछ यहाँ पे कदम उठाने पड़ेंगे, कुछ एक मिनिमम स्टैंडर्ड यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। क्योंकि देखिए आप video based customer identification process कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपना इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मिनिमम लेवल पे लेके आना पड़ेगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि video based customer identification process के लिए आरईज को क्या मिनिमम स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर अपना मेंटेन करना पड़ेगा, उसी के बारे में हम जानते हैं पहले। एज पर आरबीआई गाइडलाइन, जो कि आपका जो साइबर सिक्योरिटी है और जो एक आपका जैसे कह सकते हैं कि एंटी फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी के अगेंस्ट जो फ्रेमवर्क बैंक्स या एनबीएफसीज या जो भी आरईज हैं उन्होंने बनाया है, उसको as per time to time उसको जो है अपडेट करते रहना होगा। आईटी रिस्क जो है इसमें गाइडलाइंस, जनरल गाइडलाइंस जो आईटी रिस्क के लिए जो बनाई गई हैं बैंक्स आरबीआई द्वारा, उन सबको फॉलो करना होगा। देखिए आपका टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर जब तक स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आप video based customer identification process को आप स्टैब्लिश ही नहीं कर पाएंगे। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बेस इंपॉर्टेंट है जो आरईज को इसमें करना ही पड़ेगा। इसमें आपका आईटी से रिलेटेड बहुत बड़ा वर्क है, तो आपका जो सिक्योर नेटवर्क डोमेन है वो स्ट्रांग होना चाहिए सबसे पहली चीज। और आपकी टेक्नोलॉजी है जो आप जिस प्लेटफॉर्म पे आप वर्क कर रहे हैं आरबीआई गाइडलाइंस के अनुरूप होनी चाहिए और स्ट्रॉन्ग फ्रेमवर्क सिक्योरिटी के साथ ही आप इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर स्टैब्लिश कर सकते हैं।
साथ ही यहाँ पे एंड टू एंड इंक्रिप्शन जो इंक्रिप्शन होते हैं डाटा के, जो कस्टमर और होस्टिंग पॉइंट के बीच में ही रिवील हो सकते हैं। अब ये एंड टू एंड इंक्रिप्शन जो है, आपने कई बार सुना होगा, जैसे व्हाट्सएप वगैरह पे भी आता है। एंड टू एंड इंक्रिप्शन में कोई थर्ड पर्सन बीच में आपकी ना तो कोई रिकॉर्डेड चीज देख सकता है, ना ही उसमें इंटरवेन कर सकता है। तो एंड टू एंड इंक्रिप्शन का मतलब ये हो गया कि आपने कोई भी डाटा VCIP के थ्रू अगर बैंक को दिया है तो वो डाटा या तो आपके डिवाइस या आपके थ्रू होगा, आपके पॉइंट पे होगा, या फिर वो बैंक में ही रिकॉर्डेड होगा। बीच में कोई उसमें सर्विलांस नहीं कर सकता, कोई उसको ले नहीं सकता। अगर किसी भी अथॉरिटीज को चाहिए होगा तो या तो आपसे लेगा या फिर वो बैंक से लेगा। यानी कि यहाँ पे एंड टू एंड इंक्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है डाटा का, ताकि कोई भी जानकारी बीच में से किसी भी कस्टमर की लीक ना हो। साथ ही इसमें ऑडिटेबल और अल्टरेशन प्रूफ ऑफ मैनर्स के लिए कस्टमर से एक कंसर्न भी लिया जाता है कि वो सारी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करता है, कि वो अपना डाटा शेयर कर रहा है, वो सिक्योर रहेगा, तो एक कंसर्न भी कस्टमर से यहाँ पे लिया जाएगा। साथ ही यहाँ पे एक और पॉइंट है कि VCIP इंफ्रास्ट्रक्चर और एप्लीकेशन जो है वो कैपेबल होंगी उस चीज को रोकने के लिए कि अगर कोई आईपी एड्रेस इंडिया के बाहर से रूट हो रहा है या होस्ट हो रहा है या फिर वो स्पूफ्ड आईपी एड्रेस है, तो बैंक या आरईबी जो आर ईज है, माफ कीजिएगा, वो एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर भी इसमें तैयार करेंगी जिसमें इस तरीके के स्पूफ्ड या ब्लफ्ड आईपी एड्रेस या जो जो कह सकते हैं कि मलिफाइड आईपी एड्रेसेस हैं उनकी पहचान होगी, या फिर अगर कोई IP address outside of India से आता है तो उसके थ्रू भी आप VCIP नहीं कर सकते। अब आप बैठे तो लंदन में हैं, लेकिन आप यहाँ पे VCIP के थ्रू कह रहे हैं कि मैं तो दिल्ली में हूँ और मैं यहीं रहता हूँ जी खान मार्केट में, तो पॉसिबल नहीं है। तो आपका वो आईपी एड्रेस कैप्चर हो जाएगा जहां से आप VCIP यानी वीडियो कस्टमर आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस को अंजाम दे रहे हैं। तो आउटसाइड ऑफ इंडिया का आईपी एड्रेस या फिर स्पूफ्ड आईडी एड्रेसेस जो हैं उसको रोकना आरईज के इंफ्रास्ट्रक्चर में शुमार होगा। यहाँ पे एक और इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे आरईज जो है वो मजबूत करेंगे कि यहाँ पे जो फेस आपका VCIP के थ्रू दिख रहा है, देखिए वो दिख तो किसी डिवाइसेस के थ्रू ही रहा है, अब उसमें लाइवनेस जो है यानी कि वो संजीदगी है या नहीं है, अगर ऐसा तो नहीं कि किसी को ऐसे ही किसी मृत व्यक्ति को बैठा के या किसी को इस तरीके से बैठा दिया है जो कि आपत्तिजनक रूप से या जो नॉन एक्सेप्टेबल हो, यानी कि आपने जो फेस दिया है वो आपका आधार कार्ड से जो आपके और ओवीडीज हैं उनसे मैच हो रहा है या नहीं हो रहा। तो ये कुछ डिवाइसेस होते हैं, कुछ टेक्नोलॉजी बेस्ड ऐसे एप्लीकेशंस हैं जो पता लगा लेते हैं कि ये फेस स्ट्रक्चर आपके इस फोटो से मैच कर रहा है या नहीं कर रहा। साथ ही साथ कुछ एप्लीकेशंस ऐसे भी हैं जो आपके आसपास के माहौल को कैप्चर करके कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप बैठे कहीं हैं, पीछे का आपने फोटो फ्रेम किया हुआ है या कुछ ऐसा डिटेक्शन होता है जिसमें आपने फोटोशॉप करके कोई अपने पीछे बैकग्राउंड लगाया हुआ है, इस तरीके की चीज़ें भी वो डिटेक्ट कर लेती है एप्लीकेशंस और उसको वहीं पर रिजेक्ट कर देती है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर के तरीके हैं जो VCIP को आगे आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस में इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने के लिए आरईस को करना होता है। साथ ही साथ आप देखते होंगे कि कई बार ये भी प्रोसीजर दिया जाता है कि prove that you are a human और not a robot, तो उसमें एक कैप्चा दिया जाता है। वो कैप्चा इसलिए दिया जाता है कि कई बार जो ऑटोमेट मशीन्स बनाई गई हैं प्रोसीजर के लिए, वो इन सब चीज़ों को नहीं समझ पाती कि ये लिखना क्यों है, क्योंकि वो एक प्रोसीजर को प्रोसेस करती हैं। अब वो कैप्चा हर बार अलग-अलग इसलिए होता है क्योंकि अगर कोई मशीन या कोई रोबोट बेस्ड कोई टेक्नोलॉजी अगर आपके डाटा को डिटेक्ट करेगी तो यहाँ वो कैप्चा को नहीं डिटेक्ट कर पाएगी, क्योंकि हर बार कैप्चा अलग आता है और वो करोड़ों कॉम्बिनेशंस में होता है। तो कोई भी मशीन इस तरीके का पता कैप्चा का नहीं लगा सकती। तो यहाँ पे कोई भी मशीन बेस्ड टेक्नोलॉजी कहीं इंटरवेन या कहीं विजिल या किसी तरीके का सर्विलांस नहीं कर पाती अगर वहाँ पे आपका captcha based identification process entry के लिए लगा हो। तो ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर उसको अपने आरईज को मजबूत करने होते हैं। लेकिन कई बार फिर भी ऐसा हो जाता है कि बहुत सारे लोग फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी करके VCIP के जरिए अपना फॉर्ज आइडेंटिटी दिखा के, या फिर हम कह सकते हैं कि बस छोटा सा कोई एक ऐसा माइनर अटेम्प्ट हो या कोई नियर मिस ऐसा केस हो या कुछ ऐसी डिटेक्ट हो जो कि हमें ना दिखे, एक, एक स्पेशलिस्ट के जरिए। देखिए बैंकर्स जो होते हैं, जो लेंडर्स होते हैं, जो ये सब चीज़ें अप्रूवल करते हैं, they are not specialist. Specialist जो आईटी के हैं या उस एप्लीकेशंस के हैं वही उस चीज़ को समझ सकते हैं। तो यहाँ पे ये भी देखना है कि वो अगर इस तरीके का कोई नियर मिस या कोई ऐसा इवेंट होता है जो VCIP के जरिए कुछ फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी या फॉर्ज आइडेंटिफिकेशन अगर इसमें कुछ रिपोर्ट किया जाता है तो साइबर क्राइम को या reported as a cyber event under under the extant regulatory guidelines. यहाँ पे VCIP में बहुत ही आरबीआई सख्त है कि अगर कोई इसी तरीके का फ्रॉडुलेंट करता है तो उसके खिलाफ सख्त क्राइम बेस्ड कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि ये क्राइम की कैटेगरी में आएगा और ये साइबर फ्रॉड की कैटेगरी में आएगा। अलावा इसके जो video customer based identification process है उसमें जीपीएस कोऑर्डिनेट्स के साथ जियो टैगिंग होना जरूरी है। जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आप कभी भी कहीं से भी अगर आप वीडियो बेस्ड VCIP कर रहे हैं, video based customer identification process कर रहे हैं, तो आईपी एड्रेस भी आपका नोटिफाइड होता है और जियो टैगिंग भी होती है कि किस लोकेशन से आप कर रहे हैं। तो ये एस्टेब्लिशमेंट प्रोसेस करना भी आरईज की जिम्मेदारी होगी, जिसमें कस्टमर का कोई ऐसा आइडेंटिफिकेशन का डाउट ना रहे कि वो यहाँ पे दिखाता तो है कि वो घर पे बैठा है, वो एक्स वाई जेड अपना एड्रेस बताता है, लोकेशन बताता है, लेकिन एक्चुअल में जो जियो टैगिंग है, जो जियो लोकेशन है, वो किसी और एड्रेस की आ रही है, क्योंकि वहाँ पे जब हम करते हैं तो वो अपने घर पे ही बैठा होना चाहिए। ये मेजरमेंट जरूरी होता है करना, और अगर जियो टैगिंग अलग आ रही है तो फिर वो साइबर रिपोर्ट किया जाएगा। साथ ही यहाँ पे हम लोग जब video customer based identification process का इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो कुछ नेसेसरी टेस्ट हैं जो कि समय-समय पर जो टेस्ट होते हैं, जो आपके सिस्टम को चेक करने के लिए इंटरनल ऑडिट, आईएसएमएस या और भी बहुत सारे तरीके हैं जो हम लोग कंडक्ट करते हैं कि आपका जो ये प्रोग्राम है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो ठीक तरीके से काम कर रहा है। एंटीवायरसेस जिस तरीके से समय-समय पर आपके सिस्टम को रिव्यू करते हैं, उसी तरीके से समय-समय पर बैंक जो है इस तरीके के नेसेसरी टेस्ट करेगा जिसमें वल्नरेबिलिटी देखी जाएगी असेसमेंट की, और इसके अलावा जिस तरीके का एंड टू एंड इंस्क्रिप्शन जो होता है वो कैपेबल हो रहा है या नहीं हो रहा है, या जो रोबस्टनेस है वो उस तरीके से काम कर रही है नहीं कर रही है। जैसा कि मैंने आपको कैप्चा के बारे में भी बताया था, वो काम कर रहा है नहीं कर रहा है। कोई इस तरीके की मशीनरी इन्फ्लुएंस तो नहीं है, कोई इस तरीके का कोई क्रिटिकल गैप तो नहीं रिपोर्ट हो रहा है जो कि प्रोसेस को पूरी तरीके से <clears throat> जो है रोल आउट कर दे। जो हमारा प्रोसेस है, जो सीडीडी का प्रोसेस है, कस्टमर ड्यू डिलीजेंस का जो प्रोसेस है, उसको वो पूरी तरीके से जो है अनएस्टैब्लिश कर दे। और ये जो टेस्ट हैं जो लिए जाएंगे वो एक एजेंसीज जो होंगी जो आरबीआई के द्वारा पूरी तरीके से प्रिस्क्राइब्ड हैं, जो पूरी तरीके से कैपेबल हैं, सर्टिफाइड हैं, उन्हीं के द्वारा ये टेस्ट जो हैं कंडक्ट किए जाएंगे समय समय पर। और इसकी जानकारी इंटरनली रेगुलेटरी गाइडलाइंस के थ्रू ही बनेगी और जो कि आगे भी आरबीआई और उस कंडक्टेड एजेंसीज के द्वारा आरईज को भी दी जाएगी। इसके अलावा जो VCIP में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं या रिलेवेंट एपीआईज हैं, वेब सर्विसेज हैं, उनकी टेस्टिंग और फंक्शनल परफॉर्मेंस भी इस तरीके से की जाएगी जो कि लाइव इन्वायरमेंट में होती है। जिस तरीके से कस्टमर के साथ की जाती है वैसे ही वो रेगुलेटरीज जो एजेंसीज हैं इस तरीके के टेस्ट करेंगी। और अगर कोई गैप इस तरीके का मिलता है या कोई इस तरीके की वल्नरेबिलिटी मिलती है जो कि उस एप्लीकेशन से बिल्कुल बाहर तुरंत करनी चाहिए या कोई ऐसा मिसफंक्शन मिलता है, तो वो एजेंसीज तुरंत उस रेगुलेटरी गाइडलाइंस और <coughs> इंटरनल, माफ़ कीजिएगा, इंटरनल और रेगुलेटरी गाइडलाइंस के तहत जो भी कंफर्मिटी है प्रैक्टिकली जो भी उन्होंने टेस्ट किए हैं उसकी जानकारी आरईज और आरबीआई को तुरंत प्रोवाइड की जाएगी। तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर बेसिकली यहाँ पे किस तरीके से मजबूत किया जाएगा ये उसी के बारे में पूरी जानकारी थी। इसके बाद जो अब आता है कि किस तरीके से सीडीडी में फंक्शंस किए जाएंगे VCIP को लेके, वो मैं जानकारी आपके लिए अगली वाली वीडियोस में लेके आऊँगा। तो यहाँ तक की जानकारी में हम लोगों ने देखा कि इंफ्रास्ट्रक्चर और VCIP एक्चुअल में किस तरीके से स्टैब्लिश किया जाता है।
तो आज की वीडियो में जैसा हमने देखा कि VCIP क्या है, किस तरीके से उसका एस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा और क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर हैं जो आरईज बैंक्स को इसके लिए एस्टेब्लिशमेंट के लिए चाहिए। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आओ कुछ नया सीखो में आज ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगली वीडियो में मैं इसी का अगला एक भाग लेके आऊंगा कि किस तरीके से VCIP का आगे हम लोग अंडरटेक सीडीडी प्रोसीजर में हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।